देखो आपके ना एग्जाम के बहुत कम टाइम बचे हैं। एग्जाम के मैंने पहले भी बता दिया कि आपको डेली दो से ढाई घंटे जब आप पढ़ोगे तभी आपके एग्जाम अच्छे हो सकते हैं, नहीं तो आपका एग्जाम में वही हालात रहेगा जो पिछले आपके सेमेस्टर में रहे हैं। अब कुछ बच्चों का डिमांड है कि सर हमारा financial management हमने लेट ज्वाइन किया है, तो यहाँ पे मैं बताऊंगा कि financial management आपने कभी भी ज्वाइन किया है तो पहले कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना चाहिए। तो आपके पांच यूनिट है, देखिए यूनिट नंबर वन, इसके अंदर पहला चैप्टर है थ्योरी का और दूसरा चैप्टर है time value of money. Unit number two, इसके अंदर एक चैप्टर है sir capital budgeting. Unit number three sir इसमें चार चैप्टर है, cost of capital, leverage, EBIT and value of firm. Unit number four, एक ही चैप्टर है डिविडेंड। यूनिट नंबर फाइव, इसमें टोटल चार चैप्टर है, वर्किंग कैपिटल, दूसरा क्रेडिट पॉलिसी, तीसरा कैश मैनेजमेंट, चौथा आपका इसके अंदर आप ऑपरेटिंग साइकिल मान लो, ऊपर नीचे हो गया ये, पांचवा आपका ईओक्यू, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। ये पांच यूनिट है। अब सबसे पहले कौन सा हमें करना चाहिए मैं लिखता जाता हूं, उसके हिसाब से करिएगा। बच्चों को सबसे पहले ये वाला चैप्टर करना चाहिए नंबर वन पे। किसमें? एक आपका वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स है, वो सिलेबस का पार्ट है नहीं है, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी बताएगा कि इसमें एक और है वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स, होगा तो कर लेंगे नहीं तो छोड़ देंगे।
नंबर दो पे आपको ये करना चाहिए, बच्चा कभी भी देखे क्लास, चाहे एग्जाम से आप ना दस दिन पहले भी बच्चा देख रहा हो, एग्जाम से कभी भी देख रहा हो, तो इसी सीक्वेंस में फॉलो करना है। पहले आपको फर्स्ट, पहले इसके बाद दूसरा ये करना है, फिर तीसरे नंबर पे आप इसको करिए। हालांकि मैंने क्लास में थोड़ा ऊपर नीचे कराया है, वो मैंने अपने अकॉर्डिंग समझाया है, लेकिन बताने के पर्पस के लिए पहले ये, दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर पे आपको ये करना चाहिए। ठीक है सर, ये जब आप कर लेते हैं उसके बाद आपको कौन सा चैप्टर करना चाहिए, उसके बाद पांचवें नंबर पे ये करना चाहिए। बहुत आसान चैप्टर है। आपने अगर ये वाला यूनिट नहीं किया तो ये यूनिट आपको कभी समझ में नहीं आएगा इतने अच्छे से। देखो यूनिट तो कोई भी करो समझ में आ जाएगा, लेकिन इतने अच्छे से नहीं, क्योंकि यहाँ पे के ई है, के डी है, बी आर, बहुत सारे वर्ड यूज होने हैं, तो इस तरीके से चलने हैं। उसके बाद नंबर छह पे आप ये वाला चैप्टर कर सकते हैं, क्योंकि ये वाला यूनिट ना किसी से लिंक नहीं है। नंबर छह पे चाहे तो आपको करना हो तो ये वाला यूनिट उठा ले या ये वाला यूनिट उठा ले, आपकी मर्जी है। मैं कहूंगा नंबर छह पे आप अगर ये वाला यूनिट उठाते हैं तो सबसे पहले नंबर छह पे ये करिए, सात नंबर पे ये करिए, आठ नंबर पे ये करिए, नौ नंबर पे आप ये करिए और दस नंबर पे आप ये करिए। इस तरीके से चलना है। और लास्ट में ग्यारहवें नंबर पे ये कर लीजिए। दूसरा ऑप्शन क्या बन सकता है, छठे नंबर पे ये कर ले और जिस पे छह लिखा है वो सात आठ नौ ऐसे सीक्वेंस चला ले। और ये चैप्टर लास्ट में बारहवें नंबर, बड़ा छोटा सा चैप्टर है लेकिन थोड़ा सा नहीं ट्रिकी है। आपने मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस अगर जिसके पास था बिजनेस मैथ्स उन्होंने पढ़ा होगा तो पूरा का पूरा वो चैप्टर है, लेकिन हमारा इतना डिटेल में नहीं है एफएम के अंदर फिलहाल, बस पीआरटी वगैरह है, कंपाउंड इंटरेस्ट वगैरह। वो थ्योरी तो देखो आप जब मर्जी पढ़ो आपके ऊपर है। तो टोटल मिला के काफी बच्चे पूछते हैं सर हमने आज ज्वाइन किया है, हमने पांच दिन पहले ज्वाइन किया है, हम कैसे पढ़ें वो बता दीजिए। तो इस चैप्टर को इसी सीक्वेंस में आपने पढ़ना है। भले ही बच्चा एग्जाम से एक दिन पहले बोले सर हम क्या क्या इंपॉर्टेंट करें, तो जो लगाया है मैंने इसके हिसाब से हर एक यूनिट अपने आप में इंपॉर्टेंट है, लेकिन पहले तीसरा यूनिट आपको आना चाहिए। ठीक है, तो मेरे हिसाब से आपको होपफुली समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरीके से एफएम पढ़ना है। अभी तो का आपके पास मैंने बताया कम से कम सौ दिन के आसपास हैं आपके पास, तो अभी आप इस तरीके से चलिए एक दो तीन, बड़े अच्छे से आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। ठीक है।